आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। आगे आने वाला हफ्ता बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। क्या-क्या हो सकता है, साथ-साथ में यहां पर Future Group से रिलेटेड एक डील टर्मिनेशन नोटिस की बात भी करेंगे। ये डील की क्या न्यूज है और ये डील अब एक हफ्ता पहले ही क्यों आई है, जो यहां पर Future Group और रिलायंस का इंपॉर्टेंट हफ्ता होने वाला है। मार्च 15 को सुप्रीम कोर्ट के सामने नेगोशिएशन का रिजल्ट बताना था। एडवांटेज डेफिनेटली रिलायंस के पक्ष में है, Amazon यहां पर बैकफुट पर है। Amazon ने बहुत बढ़िया गेम खेला है, पर थोड़ा सा दिक्कत यह है कि Future Group ने जो फैक्ट्स हाइड किए हैं वो सेबी को अच्छे नहीं लगेंगे और यहां पर शायद कंप्लेन होगी इनकी। चलिए चलकर शुरुआत करते हैं, देखते हैं इस वीडियो में आपके लिए क्या लेके आए हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें तो डेडलाइन इसकी अप्रोच होती जा रही है। मार्च 15 तक इनको नेगोशिएशन कंप्लीट करना था। फ्राइडे के दिन जो नेगोशिएशन हुआ उसमें थोड़ा सा पॉजिटिव रुख आया है शाम को जाते जाते 3 बजे तक, और इसी वजह से अगर आप देखें FEL का शेयर एकदम 10% के आसपास जंप किया है आखिरी 3 मिनट में। तो ये डेडलाइन जो अप्रोच हो रही है, क्या इस डेडलाइन पर, डेडलाइन पर ही काम खत्म हो जाएगा या फिर इसको फर्दर एक्सटेंड किया जाएगा, ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है। आइए चलकर देखते हैं। 3 इंपॉर्टेंट इवेंट हैं। सबसे पहला एनसीएलएटी का डिस्कशन कंटिन्यू रहेगा। अभी तक एनसीएलएटी का डिस्कशन जो चल रहा है इसमें Amazon ने अपना तर्क प्रस्तुत किया है। उसके बाद Future Group and CCI will present their case. Take over में यहां पर अगर बात करें, क्या रिलायंस यहां पर और भी ज्यादा टेक ओवर करेगा स्टोर्स को? और देखिए अभी 60% के आसपास तो स्टोर स्टॉक हो ही गए हैं। एक बार 80% से ज़्यादा स्टॉक निकल गए तो उसके बाद में Amazon के पास में कुछ भी नहीं रह जाएगा। और हमारे हिसाब से नेगोशिएशन जो मार्च 15 की सुप्रीम कोर्ट ने तारीख तय की थी वो अब अप्रोच कर रही है। उम्मीद लगाई जाएगी क्योंकि यहाँ पर उन्होंने कहा था कि मार्च 13 तक ही वो सारा कंप्लीट कर देंगे। तो one of the expectation market में ये भी चल रहा है कि नेगोशिएशन का पॉजिटिव रिजल्ट वीकेंड पर आने की उम्मीद है। अगर ऐसा होता है तो मंडे के दिन अपर सर्किट तय होगा। एक्सपेक्टेशन देखिए, सबसे पहले as per the banker close to the deal, specially Bank of America, Bank of India के एसोसिएट ने यहां पर बताया है कि उनका जो Future Retail का एसेट कैलकुलेशन है वो डिले हो रहा है, जिसकी वजह से ये नेगोशिएशन भी थोड़ी डिले होगी।
Reliance retail venture limited क्या अपना कुछ हिस्सा 1500 करोड़ के इक्विवेलेंट Amazon को देगा? ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन बन के आएगा। इस बात को समझिएगा, 1500 करोड़ जो Amazon ने मांगे हैं, ये हिस्सा रिलायंस को अपनी तरफ से देने की बात चल रही है। अब अगर ऐसा होता है, रिलायंस इसमें हिस्सेदारी दे, कितने ऊपर जा सकता है रिलायंस स्टॉक में? स्टॉक का भाव, बात समझिए, ये आरआरवीएल के शेयर पब्लिकली ट्रेडेड नहीं है, तो इसकी वैल्यूएशन रिलायंस से बेटर और कोई नहीं कर सकता है। तो हो सकता है कि कुछ अमाउंट यहां पर प्रीमियम के बेसिस पर वो इसके बीच में आ जाए। और बेस्ट केस सिनेरियो जो यहां पर डिस्कशन का लग रहा है, 1000 करोड़ रुपए के approximately share of RRVL Amazon के साथ शेयर किए जाएंगे इन एक्सचेंज विद 1500 करोड़। पहले ये सारे का सारा ऑल कैश डील था जब डील अनाउंस की थी रिलायंस ने, बट अब Amazon यहां पर आरआरवीएल के साथ जॉइंट वेंचर करना चाहता है। तो देखिए, आपको पता ही होगा फ्रंटेरा ये एक one of the leading New Zealand based dairy company है। इसने करीब करीब एक साल पहले, ऑलमोस्ट 10 महीने पहले रिलायंस के साथ डील अनाउंस कर दी थी और फ्राइडे के दिन Future Consumer के साथ इसने डील को कैंसिल कर दिया है। तो इसका इंप्लीकेशन क्या लग रहा है? फ्रंटेरा डायरेक्टली Amazon का कॉम्पिटिटर है, ये भी हम बात कर रहे हैं यहां पर। देखिए, यहां पर इनके साथ में एक लीगल स्पैट भी हुआ था Amazon के साथ में फ्रंटेरा का, और अब लग रहा है कि फ्रंटेरा एक फ्रंट फुट पर आकर रिलायंस के साथ में डील करना चाहता है और Amazon को पीछे करना चाहता है। तो ये डील का क्या हुआ, जो कॉन्ट्रैक्ट रद्द किया गया, इसका क्या इंप्लीकेशन होगा, पूरा न्यूज की व्याख्या करेंगे। तो देखिए, हेडलाइन है Frontera Future Consumer snap India dairy venture. ये 3 साल पहले इन्होंने किया था। अब क्यों किया है आपको शायद पता हो, पहले भी फ्रंटेरा ने यहां पर रिलायंस के साथ में डील की थी अप्रैल 2021 में। तो ये एक अच्छी पोजीशन बन के आ रही है फ्रंटेरा के लिए, अगर Amazon का बैक ऑफ करे और Future Group और रिलायंस इंडस्ट्रीज की डील कंप्लीट हो जाए। तो let's understand the complication. News आप पढ़ सकते हैं, यहां पर हम इसका न्यूज का इंप्लीकेशन कर रहे हैं और अपना पॉइंट ऑफ व्यू प्रस्तुत कर रहे हैं। फ्रंटेरा आपको मालूम है इंडिया का एफएमसीजी बिजनेस काफी स्ट्रांग है। यहां पर एफएमसीजी में स्पेशली जो डेयरी प्रोडक्ट आते हैं, जो लॉन्ग शेल्फ लाइफ प्रोडक्ट होते हैं, ये फ्रंटेरा बनाता है। जैसे आपके आलमंड बेस्ड मिल्क हो गया, आपका प्लांट बेस्ड मिल्क हो गया, तो ये सारे के सारे प्रोडक्ट न्यूजीलैंड में बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। और इंडिया में जो आपकी नेक्स्ट जनरेशन है वो कॉशियस होती जा रही है कि एक सर्टेन एज के बाद, जैसे जैसे आपकी एज बढ़ती है, जैसे हम अपनी बात करें तो हमारी जैसे एज बढ़ती जा रही है, तो हम मिल्क प्रोडक्ट हो सकता है हमारे स्टमक को अपसेट करे या फिर हमारी बॉडी के लिए इतना सूटेबल ना रहे, बट जो विटामिन डी मिलता है वो इन अदर प्रोडक्ट से बहुत आसानी से मिल जाता है without side effect of milk. तो इसलिए ये मार्केट बहुत बड़ा मार्केट ग्रोथ पोटेंशियल है। अभी अगर बात करें तो इस बात की जागरूकता यहाँ पर लेस देन 0.5% पॉपुलेशन को भी नहीं है कि मिल्क प्रोडक्ट के साइड इफेक्ट होते हैं और प्लांट बेस्ड मिल्क प्रोडक्ट के कोई साइड इफेक्ट नहीं होते हैं और विटामिन डी वो उसी क्वांटिटी में देता है। अगर हम बात करें, आप अगर गांव देहात में चले जाएं, उनसे कहें कि दूध की जगह तुम बादाम का दूध पियो, तो वो कहेंगे तुम क्या बात कर रहे हो, यहाँ पर हमारे बाबा परदादा सब दूध पी के आ रहे हैं। तो ये एक चैलेंज होगा इस मार्केट को रिवाइव करने के लिए, जिसके लिए ग्रोथ पोटेंशियल भी बहुत ज़्यादा होगा। देखिए यहाँ पर कितनी बड़ी पॉपुलेशन है, अगर ये प्रोडक्ट एक बार बिकने शुरू हुए तो ये बहुत बड़े लेवल पर जाएंगे। तो इसलिए फ्रंटेरा यहाँ पर इस मार्केट को नहीं छोड़ना चाहता है, इसीलिए उन्होंने रिलायंस के साथ पार्टनरशिप किया है। Reliance already have a contract और अब ये सेम कॉन्ट्रैक्ट यूज़ किया जाएगा टू द वाइडर एक्सटेंट, क्योंकि Future Group के सारे के सारे प्रोडक्ट अब रिलायंस के साथ जुड़ जाएंगे। तो हमारे हिसाब से ये इम्प्लीकेशन जो फ्राइडे के दिन आई है, ये एक और कंफर्मेशन दे रही है, this is our point of view कि डील इज गेटिंग क्लोजर। और जैसा हमने आपको बताया, शाम को तीन बजे के आसपास मार्केट ने एंटिसिपेट किया है और जो हमारे पास ट्रेडिंग सर्कल में न्यूज़ थी वो एकदम रिफ्लेक्ट किया है लास्ट के पाँच मिनट के प्राइस में कि deal is getting more closer. Future Group का अब रिलायंस यहाँ पर Future Retail alone is not number one customer. Reliance के जियो मार्ट पर काफ़ी अच्छे प्रोडक्ट सेल हो रहे हैं यहाँ पर, और इसमें आगे आने वाले समय में ये शायद नंबर वन सप्लायर बनेगा for the world. Future Consumer की सेल जो है रिलायंस के साथ में 157 करोड़ तक की शूटअप हो गई है, जो कि बहुत अच्छी बात है हमारे हिसाब से, और आने वाले समय में ये और भी तेजी से बढ़ेगा। जियो प्लेटफॉर्म यहाँ पर अदर प्रोडक्ट्स भी ऑफर करेगा बहुत जल्द। Future consumer back end system इतना स्ट्रांग हो जाएगा जियो मार्ट का, और सस्ते प्रोडक्ट जो उनको Future Consumer को मिलेंगे डिस्काउंट रेट पर अदर कॉम्पिटिटर के साथ में, तो ये इनको एक नंबर वन प्लेटफॉर्म बनाएगा। Amazon इसी बात से डर रहा है यहाँ पर कि रिलायंस का जियो मार्ट उनको पीछे छोड़ देगा, स्पेशली ग्रॉसरी सेगमेंट में। देखिए रिलायंस ने ऑलरेडी साठ परसेंट के आसपास स्टॉक्स स्टोर्स को टेक ओवर कर लिया है। अब बीस परसेंट और करो तो अस्सी परसेंट के बाद Amazon के पास कुछ नहीं रहेगा। इंपॉर्टेंट बात है, सबको जॉब ऑफर दिया गया है, और यहाँ पर जो थर्ड पार्टी है वो ज़्यादातर अगर रिलायंस के साथ डील है तो उनको भी ऑफर करा जा रहा है, अगर वो नहीं है तो कुछ पार्टी के साथ नए कॉन्ट्रैक्ट बनाए जाएंगे और कुछ पार्टी को शायद नहीं कॉन्ट्रैक्ट भी बनेंगे।
अगर हम यहाँ पर देखें तो 35% ही जनरल पब्लिक के पास है Future Consumer की होल्डिंग, और आप देखिए फॉरेन कंपनीज के पास में 13% की, पब्लिक के पास में 35% और कॉर्पोरेट बॉडीज के पास में 25% की होल्डिंग है यहाँ पर। तो इस बात को समझिए, ये वाइड डिस्ट्रीब्यूशन है, ऐसा नहीं कि सिर्फ और सिर्फ पब्लिक ने होल्डिंग रखी हुई है। यहाँ पर ब्लैक रिवर 7% और 6% है इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्प। सबसे ज़्यादा विस्तारा आईटीसी इंडिया लिमिटेड 22% के आसपास है इनके पास यहाँ पर होल्डिंग। लो इनपुट कॉस्ट इनको one of the best beneficial बनाएगा। अगर आप प्योर नंबर कैलकुलेशन देखा जाए तो अट्ठारह रुपये का टारगेट होगा Future Consumer का। आप चाहें तो हमारे चैनल को फ्री में सब्सक्राइब कर सकते हैं। अब जल्दी से जरा FEL का लास्ट का आप अगर इसको एक मिनट के चार्ट पर देखें तो देखिए पिछले पाँच मिनट में बहुत तकड़ा वॉल्यूम बढ़ा है, स्पेशली पिछले दो मिनट के अंदर अट्ठाईस, उनतीस, तीस, ये तीन मिनट में काफ़ी तकड़ा वॉल्यूम बढ़ा है। नीचे का लेवल पिछले मिनट में नौ रुपये पैंतीस पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा था और ये ग्यारह रुपये तक चला गया। This is what we are talking about guys. आप इस बात को समझिए और यही हमारा पॉइंट ऑफ व्यू है कि यहाँ पर जैसे ही डील का कोई पॉजिटिव न्यूज़ आएगा, this will go twenty percent upper circuit. आपको ये बात समझनी है, ये इतना लो वैल्यू स्टॉक है, काफ़ी लोग यहाँ पर पेशेंस लूज कर रहे हैं और दे आर एग्जिटिंग। आप इस बात को समझिए, this is a phenomenal opportunity, very big opportunity ahead. तो at the end it is your money, your decision, और हम हमेशा बोलते हैं पाँच परसेंट से ज़्यादा आपको निवेश नहीं करना है। Future Retail 47 के नीचे है, ये कंफर्टेबल पोजीशन नहीं बन रही है अभी हमारे हिसाब से अगर हम सिर्फ नंबर की बात करें। Future Consumer छह रुपये अस्सी पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो अगर आपको हमारे साथ सिक्सटी डे चैलेंज ज्वाइन करना है तो हमें Future एंड ऑप्शन का लिए टू नाइन्टी नाइन का एडवांस पैकेज ज्वाइन कर सकते हैं। Please consult financial adviser.